नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज की इस वीडियो में। दोस्तों पिछली वीडियो में हम लोगों ने प्रश्न पूछा था कि टिड्डा किस वर्ग से संबंधित है, ठीक है, आ, कीट, कीटाणु, जीवाणु या इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही जवाब है कीट, ठीक है, टिड्डा कीट वर्ग से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, किस संविधान संशोधन के तहत मताधिकार की न्यूनतम आयु 18 वर्ष तय की गई? ठीक है, किस संविधान संशोधन के तहत मताधिकार की न्यूनतम आयु 18 वर्ष तय की गई? ठीक है, तो इसका सही जवाब है इकसठवां संविधान संशोधन अधिनियम 1989 में। ठीक है, कब की गई है? इकसठवां संविधान संशोधन 1989 में। इससे पहले जो मूल संविधान की हम लोग बात करें उसमें मताधिकार की न्यूनतम आयु कितनी थी? 21 वर्ष थी। लेकिन इकसठवें संविधान संशोधन के तहत जो कि उन्नीस सौ नवासी में हुआ, उसके द्वारा मताधिकार की जो न्यूनतम आयु है उसको कितनी कर दी गई? 18 वर्ष कर दी गई। अगर आपको प्रश्न पूछा जाए कि मूल संविधान में जो मताधिकार की जो न्यूनतम आयु कितनी थी, तो वो 21 वर्ष, और वर्तमान में कितनी है? 18 वर्ष। किस संविधान संशोधन के तहत की गई? इकसठवें संविधान संशोधन अधिनियम 1989 के तहत इससे बदलाव किया गया। ठीक है, तीन या चार क्वेश्चन आपके इससे बनते हैं तो आप फटाफट उनको याद कर लीजिएगा और बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगर राष्ट्रपति चुनाव में किसी भी प्रकार का विवाद होता है, ठीक है, तो उस विवाद को किसे सौंपा जाएगा? दोस्तों ऑप्शंस आपको दिए हुए हैं, अगर आपको किसी ऑप्शन में अगर कोई दिक्कत हो तो आप कमेंट बॉक्स में टाइप कर दीजिएगा, और हाँ किसी बारे में आपको जानकारी प्राप्त करनी हो तो भी आप कमेंट बॉक्स में टाइप कर सकते हैं। ठीक है, तो अगर राष्ट्रपति के चुनाव में किसी भी प्रकार का कोई विवाद है तो उस विवाद को सर्वोच्च न्यायालय को सौंपा जाएगा। ठीक है ना, अगर किसी भी प्रकार का विवाद हो राष्ट्रपति के चुनाव को लेकर तो वह विवाद कहाँ जाएगा? सर्वोच्च न्यायालय में। ये क्वेश्चन पूछा गया है यूपीएससी एग्जाम में, तो काफ़ी अच्छे क्वेश्चन मैं आपके लिए लेकर आता रहता हूँ। ठीक है, तो वीडियो लाइक जरूर कर दीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संसदीय प्रणाली में शून्यकाल किसे, सॉरी, संसदीय प्रणाली में शून्यकाल किस देश की देन है? अमेरिका, भारत, फ्रांस या ब्रिटेन? तो इसका सही जवाब है भारत। ठीक है, संसदीय प्रणाली में शून्यकाल किस देश की देन है? भारत की देन है। अब देखो शून्यकाल होता क्या है, ठीक है, तो संसद के दोनों सदनों के प्रश्नकाल के ठीक बाद का समय शून्यकाल कहलाता है। सामान्यतः जो प्रश्नकाल का जो समय होता है वो 11 से 12 होता है, तो 12 से 1 बजे तक का जो समय होता है वो क्या कहलाता है? शून्यकाल। लेकिन इसका एग्जैक्ट कोई टाइमिंग नहीं है या कुछ एक कितने से टाइम के लिए होगा, तो ये सब कुछ कहा नहीं गया इसके लिए। ठीक है, इसे प्रश्नोत्तरी भी सत्र सत्र भी कहते हैं, प्रश्नोत्तर सत्र भी कहते हैं। ये 1960 से 70 के बीच में प्रचलन में आया, ठीक है। कुछ क्वेश्चन देखो, शून्यकाल किस देश की देन है? भारत की, ठीक है। और प्रश्नकाल के ठीक बाद का समय शून्यकाल कहलाता है। 1960 से 70 के बीच में इसका प्रचलन हुआ और इसे प्रश्नोत्तर सत्र भी कहते हैं। पूछा गया क्वेश्चन है कि प्रश्नोत्तर सत्र किसे कहते हैं, तो किसे कहते हैं? शून्यकाल को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अविश्वास प्रस्ताव संसद के किस सदन में पेश किया जाता है? लोकसभा या राज्यसभा या किसी भी में पेश कर सकते हैं या इनमें से कोई नहीं? तो उसका सही जवाब है लोकसभा में। अविश्वास प्रस्ताव हमेशा लोकसभा के अंदर ही पेश किया जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, किस राज्य की विधानसभा में सदस्यों की संख्या सबसे अधिक है? तो उसका सही जवाब है उत्तर प्रदेश, ठीक है। सबसे ज्यादा विधानसभा सदस्यों की संख्या किसमें है, कि कौन से राज्य की है? उत्तर प्रदेश की। यह भी काफी अच्छा क्वेश्चन है, कई बार कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, अब तक भारत में कितनी बार वित्तीय आपात लागू किया गया है? तीन बार, चार बार या एक बार या एक बार भी नहीं? तो ये काफ़ी अच्छी बात है कि भारत में अब तक एक बार भी वित्तीय आपात लागू नहीं किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, भारत का कौन सा राज्य बांग्लादेश से तीनों ओर से घिरा हुआ है? असम या त्रिपुरा, मिजोरम या सिक्किम? तो कौन सा राज्य घिरा हुआ है? त्रिपुरा। त्रिपुरा की राजधानी कौन सी है? अगरतला। त्रिपुरा से ध्यान रखना, राजधानी कौन सी है? <coughs> अगरतला। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, भारतीय मानक समय रेखा साढ़े बयासी डिग्री निम्न में से किस स्थान, निम्न में से किस स्थान से स्थानीय समय को, यानी किस स्थान के स्थानीय समय को दर्शाता, थोड़ी सी गलती हो गई, ठीक है। भारतीय मानक समय रेखा साढ़े बयासी डिग्री निम्न में से किस स्थान के स्थानीय समय को बताती है? तो इसका सही जवाब है इलाहाबाद, ठीक है। आपको हमको पता है कि जो मान भारतीय मानक समय जो रेखा है वो कहाँ से बीचों बीच निकलती है? इलाहाबाद के बीचों बीच होकर निकलती है, इसलिए इलाहाबाद का वो स्थानीय समय को दर्शाती है भारतीय मानक समय रेखा। अच्छा, एक क्वेश्चन है और ही बनता है कि जो भारतीय मानक समय जो जो रेखा है वो ग्रीनविच जो जीरो डिग्री है उससे कितना आगे चलती है? तो इसका आंसर क्या होगा? साढ़े पाँच घंटे आगे चलती है भारत मानक समय रेखा साढ़े बयासी डिग्री, ठीक है। यानी हमारा समय पाँच घंटे, हम लोग साढ़े पाँच घंटे आगे चलेंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, निम्न में से किस तट पर वर्षा लौटते हुए मानसून के द्वारा होती है? निम्न में से किस तट पर वर्षा लौटते हुए मानसून के द्वारा होती है? कोरोमंडल तट, मालाबार, कोंकण या इनमें से कोई नहीं? तो इसका सही जवाब है कोरोमंडल तट पर। ठीक है, कोरोमंडल तट पर वर्षा जो होती है वो लौटते हुए मानसून से होती है। जोजिला दर्रा निम्न में से किसको जोड़ता है? कश्मीर एवं श्रीनगर, लेह एवं श्रीनगर, लेह और कारगिल या नेपाल व तिब्बत। तो सही जवाब है लेह और श्रीनगर। जोजिला दर्रा लेह और श्रीनगर को जोड़ता है। भाखड़ा नागल परियोजना किस नदी पर बनाई गई है? रावी, चंबल, सतलज या व्यास पर? तो ये बनाई गई है सतलज नदी पर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व जल दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व जल दिवस मनाया जाता है 22 मार्च को। ठीक है, अगर हम बात करते हैं 22 अप्रैल की तो वहीं 22 अप्रैल को मनाया जाता है विश्व पृथ्वी दिवस। दोनों ही काफी अच्छे क्वेश्चंस हैं डेट्स को लेकर। तो 22 मार्च को विश्व जल दिवस और 22 अप्रैल को विश्व पृथ्वी दिवस मनाया जाता है। सॉरी, विश्व कैंसर दिवस कब मनाया जाता है? 4 फरवरी, 3 फरवरी, 30 जनवरी या 8 मार्च। तो उसका सही जवाब है 4 फरवरी को। विश्व कैंसर दिवस प्रत्येक वर्ष 4 फरवरी को मनाया जाता है। एपीकल्चर शाखा में किसका अध्ययन किया जाता है? शैवालों का, चींटियों का, कीटों का या मधुमक्खी पालन के बारे में? तो उसका सही जवाब है मधुमक्खी पालन के बारे में अध्ययन किया जाता है विज्ञान की एपीकल्चर की शाखा में। भरतपुर नगर के संस्थापक थे, तो भरतपुर नगर के संस्थापक थे राजा सूरजमल। और अब बात करते हैं आज के प्रश्न की, जिसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है। चावल उत्पादन में भारत का कौन सा स्थान है? पहला, दूसरा, तीसरा या चौथा? ठीक है, इसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो लाइक कर दीजिएगा और चैनल सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि हम लोग प्रतिदिन आपके लिए जो कि प्रतियोगी परीक्षाओं को लेकर काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न होते हैं वो लेके आते रहते हैं और काफ़ी अच्छे प्रश्न मैं काफ़ी खोजबीन करके लाता हूं। तो प्लीज़ वीडियो लाइक करना बिल्कुल ना भूलें, चैनल सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।